हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप 100 अंडों के new model semi automatic incubator को कैसे यूज़ कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये 100 अंडों का सेमी ऑटोमेटिक इंक्यूबेटर है। इसको कैसे यूज़ करना है, इसमें अंडे कैसे रखने हैं, ज़्यादा रिजल्ट कैसे आएगा, ये सभी बातें हम आपको वीडियो में बताएंगे। इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। जैसा कि आप देख रहे हो दोस्तों, ये डब्ल्यू तीन हज़ार एक से बना 100 अंडों का सेमी ऑटोमेटिक इंक्यूबेटर है। ये डब्ल्यू तीन हज़ार एक हेवी कंट्रोलर है। इसके बारे में भी पूरी जानकारी दी जाएंगी और machine के बारे में भी पूरी जानकारी दी जाएंगी आपको वीडियो में। और अगर आपके पास machine पहुंचता है और आपको machine चलाना नहीं आता है तो आप ये बारकोड स्कैन करके भी machine ऑपरेट करने का वीडियो देख सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आपके पास machine आ जाता है तो machine पर जितना भी पैकिंग होता है वो आपको हटा लेना है। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों machine के साथ क्या-क्या आता है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो ये machine का असेंबली है, दो लाइट वाला असेंबली है दोस्तों। जी हाँ, सिंगल फैन में दो लाइट वाला, दो लाइट इसलिए ताकि अगर एक लाइट बीच में शॉर्ट भी हो जाता है, उड़ भी जाता है, तो आपका दूसरा लाइट बैकअप बनाएगा। और आप देख सकते हो ओरिजिनल एंकर कंपनी का होल्डर है, ओरिजिनल आरआर की वायर है, लोकल स्पेयर पार्ट इसमें कोई भी नहीं, कंट्रोलर भी ओरिजिनल है। अब बात करते हैं स्पेयर पार्ट की। तो फैन को और एलईडी लाइट को चलाने के लिए जेट्रॉन कंपनी का ओरिजिनल पावर सप्लाई एंड अडोप्टर है दोस्तों, 2 एम्पेयर का। ब्रांडेड एस टी सी वन है ह्यूमिडिटी चेक करने के लिए। दो साठ साठ वाट के लाइट है। जी हाँ, ह्यूमिडिटी बनाने के लिए जो पानी रखना पड़ता है दोस्तों वो पानी का कंटेनर है। और 3 पिन सॉकेट है, सभी एक ही प्लग में सभी को अटैच करने के लिए। उसके बाद में आप जो machine खरीद रहे हो, कभी हम ये वाला डिंकर फीडर देते हैं दोस्तों। जी हाँ, ये डिंकर फीडर है, कभी ये छोटा वाला देते हैं, कभी ये बड़ा वाला देते हैं। जी हाँ दोस्तों, कभी ये बड़ा वाला देते हैं दोस्तों। ये ड्रिंकर है और ये फीडर है दोस्तों। जी हाँ, कभी ये अवेलेबल होता है, कभी ये अवेलेबल होता है, तो दोनों में से कोई भी आ सकता है दोस्तों। तो इसको कैसे यूज़ करना मैं आपको बता दूं। सबसे पहले तो जैसे ही आपका चूज़ा निकल जाता है, जी हाँ, तो अगर आपको ये वाला डिंकर आया हुआ है तो आप इस डिंकर के कंटेनर में पानी भरिए, इसको इस तरह से लगाइए और पलटा दीजिए, इसमें पानी आना शुरू हो जाएगा, चूज़ा इसमें पानी पिएगा। ये फीडर है दोस्तों, इसको इस तरह से लगाना है और घुमा देना है, जाली ऊपर से डाल देना है। इधर से आप दाना डालोगे, दाना नीचे आएगा, यहाँ पे चूज़ा दाना खाएगा। ये बॉटल फीडर है दोस्तों, आप कोई भी छोटा बड़ा बॉटल ले लो, बॉटल का मुंह यहाँ पे लग जाता है। बॉटल को ऊपर से काट दो, बॉटल में दाना भरो, इसमें दाना आ जाता है, चूज़ा यहाँ पे दाना खाता है। उसी तरह से दोस्तों डायरेक्ट बॉटल में पानी भरो, बॉटल को ये पूरा कैप लगा दो और बॉटल को पलटा दो, तो यहाँ पे पानी आता है दोस्तों, चूज़ा यहाँ पे पानी पीता है। अब बात करते हैं दोस्तों इंक्यूबेटर में अंडे रखने की। तो आपको इंक्यूबेटर के बॉटम में ही अंडे रखना है।
आप नीचे कपड़ा भी बिछा सकते हो, लकड़ी का बुरादा भी डाल सकते हो, या फिर पेप न्यूज़पेपर डाल के भी अंडे बिछा सकते हो। अभी मैं सिर्फ बता रहा हूँ करके मैं नीचे अंडे रखूँगा, लेकिन आपको कुछ ना कुछ रख के ही अंडे रखना है ताकि नीचे का जो सरफेस है वो गंदा ना हो। जी हाँ दोस्तों, और आपके machine के साथ ये जो कंटेनर आया है इसमें पानी भर के आपको साइड में रखना है। जी हाँ, अब आपको इसके अंदर अंडे रखना है। ये देखिए हमने अंडा रख दिया है। अभी फ़िलहाल हमारे पास इतना ही अंडा था, हमने इतना ही रखा। आप भी अपने पास जितना अंडा है उतना रख सकते हो। अगर कोई जगह बचती है तो वहाँ पे कोई भी कटोरी वगैरह फिर से पानी की भर के रख सकते हो। जी हाँ, इस तरह से आपको अंडे रखना है और अंडे रखने के बाद अंडों के ऊपर स्प्रे करना है। तो हमारे machine के साथ ये स्प्रे बॉटल भी आती है, आप इसमें सैनिटाइज़र वगैरह भर सकते हो और उससे पूरे machine के अंदर स्प्रे कर सकते हो, जिससे अंदर का बैक्टीरिया पूरी तरह से मर जाता है। ये बॉटल भी machine के साथ ही आता है। और ये Candaling टॉर्च, जी हाँ, ये Candaling टॉर्च है जिसके ऊपर अंडे को रखकर आप अंडों की Candaling कर सकते हो। इसको नीचे से स्विच होता है, ये भी machine के साथ ही आता है, तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे आप पानी रख दोगे, अंडे रख दोगे, तो फिर आता है दोस्तों असेंबली का भाग। तो ये आप देख सकते हो machine के साथ दो लाइट आए हुए। जी हाँ, machine के साथ दो लाइट आए हुए। दोनों लाइट को आपको दोनों होल्डर में लगाना है। जी हाँ, दोनों लाइट को लगाना है आपको, दोनों लाइट को लगाना है और आप इसे इस तरह से पलटा सकते हो। अब आपको क्या करना है कि ये जो सेंसर है ये अंडे के बिल्कुल पास में जाना चाहिए और हवा में लटकना चाहिए। जी हाँ, हवा में, अंडों के ऊपर आधा इंच ऊपर हवा में सेंसर लटकना चाहिए। इस बात पे ध्यान देना है और आपको ढक्कन लगा देना है। जी हाँ, machine के साथ अडप्टर आई है दोस्तों, इसको ओपन करना है। देखिए पूरा ओरिजिनल है, कोई नहीं देता है, सालों साल ख़राब नहीं होती है। ये अडप्टर को आपको यहाँ पे फिक्स करना है। जी हाँ, अडप्टर को यहाँ पे फिक्स करना है और ये जो कंट्रोलर का जो पिन है और ये जो अडप्टर है, ये दोनों को अभी आपको प्लगिंग करना है। जी हाँ, तो ये दोनों को मैं प्लगिंग कर देता हूँ। इस तरह से आप कनेक्टिंग वायर का इस्तेमाल करके भी प्लगिंग कर सकते हो और machine को चालू कर देना है। जी हाँ, ये देखिए machine चालू हो चुका है। अभी फ़िलहाल machine के अंदर का जो टेम्परेचर है वो 34.1 डिग्री सेल्सियस है। इसके अंदर ऑलरेडी सेटिंग होके आता है। जैसे 37.8 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, लाइट जो है अपने आप ऑफ हो जाएगी। उसके बाद में जैसे ही टेम्परेचर कम हो जाता है, लाइट अपने आप ऑन होगी। जी हाँ दोस्तों, पूरी तरह से टेम्परेचर ऑटोमेटिक है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही हीट बनाने वाले लाइट ऑफ हो जाते हैं, अंदर की जो एलईडी लाइट है वो चालू रहेगी दोस्तों, अंदर के उजाले के लिए। जी हाँ, फैन और एलईडी लाइट 24 घंटा शुरू रहेगी, सिर्फ लाइट ऑन ऑफ हो गए टेम्परेचर वाले।
आप देख सकते हो थर्टी सेवन पॉइंट वन हो गया, three four five six seven eight, ये लाइट ऑफ। जी हाँ, ये देखिए आप, हीट बनाने वाले लाइट ऑफ हो चुकी है, सिर्फ एलईडी लाइट शुरू है और फैन शुरू है। इस तरह से ये सिलसिला चलता रहेगा। अब आपको क्या करना है, अब आपको डेली, जी हाँ, अगर आप मुर्गी का अंडा रख रहे हो तो अठारह दिन, बतख का अंडा रख रहे हो तो पच्चीस दिन, बटेर का अंडा अगर रखते हो तो तेरह दिन, आपको अंडों को रोटेट करना है, हिलाना है। तो हिलाने के लिए आप ढक्कन को खोलिए, अंडों को आप एक ही जगह पे राउंड भी कर सकते हो इस तरह से, ऐसा ऐसा राउंड भी कर सकते हो, या फिर इसके ऊपर हाथ भी घुमा सकते हो। आपको अंडों को दिन में कम से कम तीन बार रोटेट करना है। जी हाँ, अंडों को दिन में तीन बार कम से कम आपको हिलाना है। सुबह उठने से, दोपहर में एक बार और रात को सोने के पहले। उसके अलावा आप तीन से ज़्यादा बार भी रोटेट कर सकते हो। मान लो आपने सुबह इनको रोटेट कर दिया और दो तीन चार घंटे बाद आप फिर से machine के पास पहुंच गए, तो फिर आप machine को ओपन करके फिर अंडों को रोटेट कर सकते हो। आप जितने बार रोटेट करोगे उतना अच्छा रहेगा। रोटेट हम इसलिए करते हैं कि चूज़ा छिलके को अंदर से ना चिपके करके। इस तरह से आपको अगर मुर्गी के अंडे रख रहे हो तो अठारह दिन तक रोटेट करना है। अठारह दिन के बाद आपको रोटेट करना बंद कर देना है। और अगर जगह बचती है तो उसमें जो आपने पानी रखा हुआ है वो पानी और थोड़ा सा बढ़ा देना है। जी हाँ, पूरे इक्कीस दिन तक पानी अंदर भरा रहेगा। अठारह दिन के बाद थोड़ा सा पानी ज़्यादा रहा तो अच्छी बात है। जैसे ही machine को अठारह दिन पूरे हो जाते हैं आपको रोटेट नहीं करना है। जी हाँ, मुर्गी के अंडों को अठारह दिन बाद रोटेट नहीं करना होता है। जैसे अठारह दिन कंप्लीट हो जाते हैं दोस्तों, आपको देखना है कि अगर machine के अंदर जगह है तो आप थोड़ा सा पानी का कोई भी कटोरी वगैरह और एक्स्ट्रा रख सकते हो, उससे ह्यूमिडिटी इंक्रीज होती है। जी हाँ, अठारह दिन के बाद machine को बार बार नहीं खोलना है। अगर आप खोलोगे तो इससे ह्यूमिडिटी लेस होता है। जी हाँ, आपको पूरे इक्कीस दिन तो machine के अंदर पानी रखना ही रखना है, पानी कम नहीं होना चाहिए, पानी से ह्यूमिडिटी बनती है। लेकिन अठारह दिन के बाद ह्यूमिडिटी सेवेंटी परसेंट से ऊपर चाहिए होती है। तो अब आप बोलोगे कि Nitin भाई ह्यूमिडिटी हम काहे में गिन सकते हैं, तो machine के साथ डिजिटल थर्मामीटर आता है, इसको ओपन कीजिए। ये डिजिटल थर्मामीटर है, इसके साथ ये एक छोटी सी बैटरी आती है। सबसे पहले तो ये स्क्रीन के ऊपर जो स्टिकर लगी हुई है पन्नी, इसको हटा दीजिए। पीछे के साइड से ये ओपन होता है, इसके अंदर इस बैटरी को डाल दीजिए, ये चालू हो जाता है। जी हाँ, ये चालू हो जाता है। ये थर्टी फोर पॉइंट थ्री टेम्परेचर बता और ह्यूमिडिटी बता रहा है फिफ्टी वन परसेंट। इसको आप इस तरह से भी रख सकते हैं स्टैंड को खोल के, और इसके पीछे एक छोटा सा स्विच होता है, इसको अगर दबाओगे तो आप फ़ारेनहाइट्स में भी टेम्परेचर देख सकते हो। अठारह दिन तक तो इसकी ज़रूरत नहीं है, बट अठारह दिन के बाद आप इसको machine के अंदर रख सकते हो। जी हाँ, machine के अंदर आपको इसको बीच में रखना है।
बीच में इसलिए रखना है ताकि ये ग्लास में से ही आपको ह्यूमिडिटी कितनी बन रही है आप बाहर से ही देख सकते हो। इस तरह से इस machine को आप ऑपरेट कर सकते हो। चूज़े निकलने के बाद एक दो दिन आप machine के अंदर ही चूज़ों की ब्रूडिंग कर सकते हो या फिर ब्रूडिंग बाहर भी कर सकते हो। मुर्गी के चूज़े निकलने के लिए पूरे इक्कीस दिन लगते हैं। इस तरह से इस machine का इस्तेमाल होता है। अगर किसी तरह का कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हो, हमें कॉल भी कर सकते हो। और अगर आपको machine परचेस करना है तो वीडियो में दिए हुए नंबर पर सुबह दस बजे से लेकर शाम को छः बजे तक कभी भी कॉल कीजिए। हम ऑल इंडिया होम डिलीवरी करवाते हैं, हमारे पास कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी मित्रों का धन्यवाद।